नीम परियाफरन के लिए जितना उत्तम है उत्रा ही स्वास्ते के लिए बहतर माना जाता है। लोग नीम का उपयोग के सालों से आयुरुवेदिक ओशदी और घ्रेलू उपाय के तोर पर करते आ रहे हैं। शरीर से जुड़ी कई चोटी बड़ी समस्यों के लिए नीम के पत्तों से लेकर इसकी शाल तक इस्तिमाल किया जाता आ रहा है। वहीं कई लोग नीम के पत्तियों को खाने में भी शामिल करते हैं। ऐसे में नीम का उपेयोग कितना फाइदे मंद और कितना नुकसान दायख है इसके जानकरी हम इस वीडियो में दे रहे हैं। यहां आपको नीम के फाइदे और नुकसान के बारे में कई मैता पुर्ण जानकरी हैं मिलेंगी। साथ ही नीम का तेल बनाने की विदी से लेकर ओशदी और डाइट के रूप में नीम के उपयोग से जुड़ी हर मैतपुरण जानकरी देंगे। तो इन सब के बारे में जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि आखिर नीम है क्या। नीम एक ओशदीय पेड़ है जिसके लगबग सबी बागों का इस्तेमार स्वास्ते के लिए फाइदे मन माना जाता है। यह महोगरी परिवार से सबंद रखता है और इसका वन्सपतिक नाम अजादी रिक्टा इंडिका है। नीम ट्री का जिम्लकाल डेर सो से दो सार तक का हो सकता है। अनुमान यह है कि भारत में लगबग लाखों नीम ट्री है। वही आयरुवेद में नीम की एहम भूमिका है। इसका इस्तेमाल तबच्चा सबंदी परशानियों से लेकर स्वास्ते सबंदी समस्यों के उपचार के लिए किया जाता रहा है। वीडियो में हम आगे नीम के ओशदी गुन से लेकर नीम काने के फायदे से जुड़ी के सारी जानकरियन देंगे। अब जानेंगे नीम के फायदों के बारे में। नमबर वन एंटी पक्टिरियल गुन नीम के ओशदी गुन एक नहीं बलकि के सारे हैं। यही कारण है कि इसका इस्तिमाल सदियों से किया जाता रहा है दरसल इसमें एंटी पक्टीरिय, एंटी फंगल, एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी वाइरल वाले गुल मवजूद होते हैं यही नहीं आपको जानकर हरानी हो सकती है कि नीम साम के जहर के असर को कम करने की शमता भी रखता है नंबर टू सांस्वंदि समस्याओं के लिए बी नीम उपयोगी हो सकता है इससे सबंदी चेकर सर्च में इस बात की जानकरी मिलती है कि नीम के पत्तों में एंटी इंफ्लमेंट्री एंटी बैक्टीरियर और एंटी ऑक्सिडेंट गून मुझूद है इसके य यहीं नीम का एंटी अलरजी कुल अस्त्मा की समस्या के लिए उपयोगी हो सकता है। दमा के लिए नीम एक आयूर्वेदिक उषदि की तरह काम कर सकता है एक शोध के अन्सार नीम के शाल का अरक गैस्टिक हाइपर-एसड़िटी और अल्सर पर साकरात्मत प्रवाब दिखा सकता है नीम के शाल का अरक उषदि की तरह काम कर सकता है वही NCBI के एक शोद में नीम में एंटी अलसर गुन होने का जिकर किया गया है इस अधार पर कहा जा सकता है कि नीम का एंटी अलसर गुन अलसर से बचा में एक सहाइक भूमी का निवा सकता है वही अगर किसी को अलसर की समस्या है तो वह बैतर है पहले डॉक्टरी परमर्ष के अंसार इलाज कराए, साथ ही डॉक्टरी सला से ही नीम जा नीम योगत खादया पतातों का सेवन करे नमबर फोर, डायबटीज में नीम के फाइदे नीम की कड़वाहट मदुमे की समस्या को नियंतरित करने में सहाइक हो सकती है दरसल NCBI की बैपसाइट पर प्रकाशित एटर सर्च से पता चला है कि इसका हाइपोग्लाइसेमिट प्रवाव ब्रड शुकर लेवल को कंट्रोल करने में उपयोगी हो सकता है वहीं अगर कोई मदुमे की दवा का सेवन कर रहा है तो बैतर है नीम के सेवन से पहले टॉक्टरे परामर्ष ले नमबर फाइफ औरल हेल्थ में नीम के फाइदे मूँ से जुड़ी समस्याओं के समादान के लिए नीम का उपयोग किया जा सकता है माना जाता है कि माउथ कलीनर प्रोड़क्ट जिन में नीम का अर्क मजूद होता है मूँ के स्वास्ते के लिए उपयोगी हो सकता है साथ ही नीम में मजूद एंटी माइप्रोबियल गुन दांतों में प्लाक को बढ़ाने वाले स्ट्रेप्टोपॉपस, मूटन जैसे बक्टीरिया को परपनी से रोख सकता है इसके इलावा एंटी इंफ्लामेंटरी गुनों से बरपूर नीम के पतियां मूँ और मसूदों में सूजन की स्थिती को ठीक करने में मदद कर सकती है साथ ही नीम मसूदों से ब्लीडिंग दांतों की सरन की समस्या से में बचाव कर सकता है आज भी स्वस्ते दांतों के लिए कई लोग नीम का दातों का उपयोग करते हैं ऐसे में आप भी दांतों को मझबूत बनाने के लिए कभी कभी नीम के दातों का विकल्प चुन सकते हैं कुछ रोग में नीम का उपयोग कुछ रोग के कुछ लक्षनों को भी कम करने में नीम के फायदे दिखे जा सकते हैं एक स्टड़ी के अनसार कुछ रोग के उपचार के तोर पर नीम के 20 के तेल के उपयोग की बात कही गई है वही आयरुवेद में भी कुछ रोग के इलास के लिए नीम के पतों को उपयोगी बताया गया है हलांकि नीम का कौन सा गुन कुछ रोग के लिए उपयोगी हो सकता है इस बाद की पुरुष्टी नहीं हुई है साथ ही इस विश्य में शोध काफी सीमीत है ऐसे में हम यहां स्पष्ट कर दें कि कुछ रोग जैसी अवस्था में सिर्फ नीम के उपयोग पर निर्पन नहर रहकर डॉक्टर से उपचार कराना भी जुरूरी होता है बैतर है इस विश्य में डॉक्टरी इलास को प्रात्मुत्ता दी जाए मलेरिया के उपचार में नीम काफयोग मलेरिया के प्रवाव और इसके लक्षनों को कम करने में नीम के पत्तों के फाइदे देखे जा सकती है दरसल नीम के पत्तिय एंटी मलेरिया गुन से बरपूर होती है जो मलेरिया की दवा के रूप में काम कर सकती है और इस समस्या से उबरने में मदद गर सकती है ऐसे में मलेरिया के उपचार के लिए डॉक्टरी इलास के साथ-साथ नीम का गरेलो उपाई भी अजमाया जा सकता है हरांकि मलेरिया में नीम का उपयोग कैसे और कितनी मातरा में करना है इस बारे में डॉक्टरी परामर्श जरूर लें नमबर एक लीवर को स्वस्त रखने में नीम का उपयोग लीवर के लिए नीम लापकरी हो सकता है दरसल नीम का उपयोग लीवर के शती और कैंसर से बचाव कर सकता है ऐसे में लीवर को स्वस्त रखने के लिए नीम का सेवन उपयोगी हो सकता है 9. मोहांसों के लिए नीम के फाइदे मोहांसों से निजात पाने के लिए नीम का उपयोग बेहुद लाबकरी माना जा सकता है नीम का उपयोग मोहांसों का कारण बने वाले बैक्टीरिया को पनपने से रोकने में साइक हो सकता है वहीं इसमें anti-bacterial और anti-inflammatory गुन मजूद होते हैं जिस कारण कील मुहासों की समस्या से बचाव के लिए यह उपयोगी हो सकता है मुहासे से छुड़कारा पाने के लिए नीम का पेस्ट जा फेस पेक लाब करी हो सकता है ऐसे में नीम का उपयोग तो अचा को सुष्ट रखने के लिए किया जा सकता है नमबर 10 जू और लीख में उपयोगी नीम बालों में जू और लीख को खतू करने के लिए नीम का उपयोग किया जा सकता है एक विज्यानिक शोध में नीम के तेल को जूओं के खिलाफ कारगर उपाई माना गया है खासकर इसे बच्चों में सिर के जूओं के उपचार में परबावी माना जा सकता है ऐसे में जून की समस्य से निजाद पाने के लिए नीम के तेल को शैंपू में डाल कर उपयोग किया जा सकता है दोस्तों अभी महुत सारी जानकारी बाकी है तो वीडियो के अंतक बने रही है अब जानते हैं नीम के नुकसान के बाई में नीम कहने को तो परकरती का बरतान है लेकिन इसका इस्तिमाल ध्यान पूरवक ही किया जाना चाहिए। नीम और तुलसी जैसे पतियां अपने ओश्टी अलावों के लिए लोग प्रिया है। हम सभी जानते हैं कि ये हमें के इतरह से फाइदा पहुंचाती है। जब नीम के ब बाव होते हैं। नीम के पत्ते बहुत स्टॉंग एंजाइमों से भरे होते हैं जबकि ये वविंग तरीके से हमारी मदद कर सकते हैं। तो नीमलिक तरीके से जिन से ये आपको नुक्सान भी पंचा सकते हैं। स्वास्ते जीवन जीने के लिए ब्लड शुकर की स्टर को बनाए रखना चाहिए। जबकि मीठा और चिकना बोजन काने से ये बढ़ सकता है। के लोगों का सुझाव है कि नीम के इस्तिमाल से इसे नियंत्रित किया जा सकता है। हरांकि सही मात्रा में इसका सेवन करना ज को अत्यादिक उतेजित करता है। नीम जा नीम अतारित प्रोडक्स का सेवन निश्चित रूप से किसी म्यक्ति के इम्यून सिस्टम को बढ़ावा दे सकता है। लेकिन स्वास्ते रिपोर्टों के अंसार नीम का अधिक सेवन आपके लिए खतनाक भी हो सकता है। ऐसा इस किसी का अंग शतिकरस्त हो जाता है तो यह जीवन के लिए खत्रा बन सकता है। वो दारन के लिए नीम का अधिक सेवन आपके किड़ने को नुपसान पहुचा सकता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो स्वास्ते के प्रती बहुत अधिक जागरुक हो जाते हैं। वे नीम का अधिक सेवन शुरू कर देते हैं, अधिक मातरा मिसका सेवन आपके जागरुक हो सकता है। इसकी रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ मामलों में नीम से अलर्जी भी हो सकती है। तो अब जानते हैं नीम का उपयोग कैसे करें। नीम के फाइदे जानने के बाद यह सवाल उठता है किसका उपयोग कैसे करें। लेप के रूप में लगाया जा सकता है, नीम के पत्ले डालों का इस्तिमाल दातुन के रूप में किया जा सकता है, नीम का पत्ता फ्राई करके भी खाया जा सकता है, रूसी और जू को कम करने के लिए भी नीम के पत्तों से बने तेल का उपयोग किया जा सकता है, तो अब जा तो दोस्तों अब हम आपको बताने जा रहे हैं नीम का तेल बनाने की विदी क्या है यहों तो नीम का तेल असानी से बजार में उपलब्द होता है लेकिन उसमें कई सारे रिसायनिक रत्व मिले होते हैं ऐसे में घर में बनाये गया नीम का तेल बजार से मिलने वाले नीम की तुलना में ज़्यादा शुद और सुरक्षित हो सकता है तो जलिए जान लेते हैं घर में नीम का तेल बनाने की विदी गया है सबसे पहले नीम की पतियों को अच्छे से दो कर सुखा ले इसके बाद इन पतियों को ग्राइंडर में डाल कर पीस ले फिर इसमें नारियों का तेल डाले और थोड़ा सा और ग्राइंड कर ले जब नीम की पतियां और नारिया का तेल अच्छे से मिल जाए तो इसे एक पैन में डालकर हल्के फ्लेम पर गर्म करें अब इसे 4-5 मिनिट तक कम आँच पर पकाए ध्यान रहे नीम की पतियां जले ना अब दोनों मिशन अच्छे से मिल जाए तो गैस बंद कर दे फिर उसे थोड़ी देर ठंडा होने दे मिशन जब ठंडा हो जाए तो अब इस तेल को छनी की मदद से एक बोतल में शान लेजिए और आपका नीम का तेल तेल तियार है दोस्तों उमीद है कि इस वीडियो के जरिए आप नीम के पत्तों के फायदे जान गए होंगे इसमें कोई शक नहीं है कि नीम प्री ओश्धिये गुनों से बरफूर होता है हरांकि नीम के लाव के साथ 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 दानी के तोर पर हमने वीडियो में नीम के नुकसान की भी जानकरी दी है वही नीम के नुकसान से बचाव के लिए हमने वीडियो में नीम के उपयोग की जानकरी भी साथ जाती है ऐसे में सही तरीके से नीम का उपयोग कर नीम का लाव उठाया जा सकता है हलांकि एट बार फिर से आपको बता दे कि नीम किसी बिमारी का इलाज नहीं है वलकि बिमारी के प्रबाव और लक्षनों को कम करने के लिए उपयोगी हो सकता है हाँ हो सकता है नीम के सेवन से कुछ बिमारियों का जोखिम कम हो जाए ऐसे में नीम के लाप से जुड़े इस वीडियो को दूसरों के साथ भी सांजा करें हर किसी को नीम के फाइदे बताएं